स्वागत दोस्तों आप सभी का एके इंडिया में दोस्तों यह है सेट 48 बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर एंड कॉंस्टेबल एक्जाम 2019 के लिए दोस्तों यहां पंद्रक काफी इंपोर्टेंट क्वेशन आप सभी के लिए लेकर के आया हूं जो कि भारती राज बेवच् है और काफी महत पून प्रश्ण रहने वाला दोस्तों आप लोगों को एक्जामीनेशन के लिए ठीक है अगर दोस्तों आप इस पीडियाप को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम गुरूप में जुड़ सकते हो टेलीग्राम गुरूप का लिंक आपको बित मंत्री थे देखो काफी इंप्रोटेंट सेवाले पूछा जा रहा है कि स्वतंद्र भारत का प्रथम बित मंत्री कौन थे और के सनमुखम सेटी लियाका तनी खान जौन मिथाई सत्यन अरायन सिन्ना आप लोग बताओ कमेंट सेक्षिन में जाकर कि कमेंट में टाइप करके बताओ कि स्वतंद्र भारत का प्रथम बित मंत्री कौन है और अगर दोस्तों हम बात करते हैं यहां सही जवाब की तो सही जवाब होगा दोस्तों आर के सनमुखम सेटी जो चेटी थे और के सनमुखम सेटी वह भारत के स्वतंद्र भारत के प्रथम बित मंत्री थे औ बहुत बढ़िया अब देखो दोस्तों यहां जॉन मिठाई का भी नाम आया है तो जॉन मिठाई के बारे में भाद के प्रथम डुक्त मधब है और अंत्रीम मंत्री मंडल में दोस्तों लीकाथ लियाग अतरी खान को न थे तो जो अन्त्री मंदल में दोस्तों लियागा तरी खान बताया है में एक है आर ए executive रेलवे और पडिमहर मंत्री थे ठीके छली है अगला question को देख लेते हैं दोस्तो यहां आगला क्वेस्चन है नेमलिखित में कौन सा अनुछेद 26 नॉमर उन्चास को लागू हुआ था देखो काफी इंपोर्टेंट सवाले और भी कुछ अनुछेद थे जो कि 26 नॉमर उन्चास को लागू हुआ था आप देखो दोस्तो इस डेट को क्या हुआ था हमारा सविधान जो था दोस्तो अंगिक्रित हो गया था इस दिन जो था वह बनके हमारा सविधान जो था तैयार हो गया था और इस दिन कुछ अनुछेद को लागू भी किया गया था ठीक है तो आपको बताना है कि अनुछेद कौन सा लागू हुआ था उन्चास को ठीक है 388 अब देखो दोस्तों अनुश्यद 388 ही नहीं कुछ और अनुश्यद थे जो आपको 26 नुमर 499 को लग हुए थे जैसे कि अनुश्यद 5 आप लोग इन्नो डान भी कर सकते हो छे 7 काफी अनुश्य थे 389 ठीक है मैं आपको यहां बता देता हूं साथ अनुश्यद जो साथ था वो फिर 324 ठीक है 324 के बाद दोस्तों 366 366 यह सब जितने भी अनुश्यद दोस्तों यह इसी दिन लागू हो गया था 26 फिर दोस्तों 380 उसके बाद दोस्तों बारी आती है 388 यह जितने अनुश्यद का मैं नाम बताना दोस्तों वो सारे अनुश्यद जो है थे 26 नुश्यद 949 को ही रागू हो गये थे कुछ और अनुश्यद है जैसे कि 391 ठीक है 392 और 398 ठीक है जितने अनुश्यद दोस्तों वो 26 नुश्यद 949 को ही यहां लागू कर दिया था ठीक है और दोस्तों अगर हम बात करें तो 26 नुश्यद 949 को हमारे सभिधान को अंगिक्रित भी कर लिया गया था जिन्होंने इसका सई जवाब ऑप्शन नमर ए दिया है बिलकुल बढ़ि कब बना देखो दोस्तों यहां पर लोगतांतरिक गनराज के बारे में पूछा जा रहा है कि भारत जो है संपुन प्रभूत्व संपन लोगतांतरिक गनराज कब बना यहां ओप्शन भी है आप लोग इसका सही जवाब कमेंट सेक्षेन ने बताईएगा अभी जाकर कि बत दिन हमारा सविधान जुथा अंगी करेद भी हुआ था और इस दिन दोस्तों कुछ हमारे सविधान भी यहां पर लागू किया गया था ठीक है और 26 difference नॉम्बर उन्यसोंचास को हमारा जो प्रस्तावना है इसे भी आजे के दिन 26 नॉम्बर उन्यसोंचास को ही यहां पर ल इभरिका, ब्रिते, पाकिस्तान, भारत आपको जवाब बताना है यहां अलिखित सविधान पूछा जा रहा है कि किस अदेश का है ठीकैUM, तो दोस्तो इसका सही जवाब क्या होगा option number B Britain जो होगा दोस्तों उसका अलिखित सविधान है ठीक है option number B इसका बिलकुल सही करम वार जो है यहां पर वर्णन किया गया है पूरे कानून को ठीक है और अगर ब्रिटेन के बात कर दोस्तों तो ब्रिटेन एक ऐसा अपवाद कंट्री है जहां पर सविधान लिखित नहीं है और लिखित है ठीक है यहां का सविधान जो है और लिखित है ठीक है चलिए आग संगहात्मक दो-प्रकार की सरकार होती और तीसी प्रकार के समझ सकतिया किसके हाथ में में ने आप ताइब कीजिए कि एकाथमक सरकार में समच सकति हैं किसके हात हम होती है। अस्थानिय सरकार के पास केंदर सरकार के पास प्र Pine चैट सरकार के पास। इसका सही जवाब क्या होगा देखो दोस्तों अगर इसकी सही जवाब के हम बात करें तो काफी important सवाल रहेगा आपके examination के लिए एकात्मक सरकार से समझ सकतिया किसके हाथ हो मोती है तो दोस्तों वो होती है केंद्रिय सरकार के पास एकात्मक सरकार में समझ सकतिया किसके पास ह होती है केंद्र सरकार के पास् Темidar का है Country यगा वही पूरे राज्य को मानना पडेगा वही पूरे देश की उनकी नागरिकों को मानना पडेगा ठीक अगर दोस्तों हम एकात्मक्त की बात यहां पर किए है तो एकात्मक्त में क्या होता है कि सभी सक्थिया जो वो किंद्र सरकार के पास होती है ठीक है और इसमें जो राज होते हैं इसके अंदर काम करते हैं जो किंद्र सरकार बोलते हैं वही मानना पड़ता है राज सरकार को ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेशन देखते हैं दोस्तो अगला क्वेशन है यहाँ पर कि सधके कि बढ़ेंगे संविक तट कलगे को Denet सदेस को Devi लोक-षभराषसभा कि तो यहाँ पर एक सवाल उटके आता है कि भारत में किसत्रीके के विवस्था हैatta वहां पर संगय सर्कार है या एकात्मक सरकार है तो मैंने आप लोगों कém抓ा हो और संगहात्मक पूछा सकता है कभी पूछा जा सकता है काफी important होगा ठीक है दोस्तों यहां पर पूछा जारे दोस्तों कि द्वी सदनिय में वस्ता में कि सरकार की विसेस्टाय में होती है तो इसका सभी जावाब होगा संग सरकार के नीचे ही काम करेगा इसके ऊपर नहीं या इसके बड़ाब्र में भी नहीं ठीक है लेकिन भारत में ऐसा नहीं होता कुछ हग जो है किंद्र सरकार के पास है तो कुछ हग जो है राज सरकार के पास होती है इसी के लिए भारत की जो सरकार की विस्यस्ता है दोस्त सभस्षा की पूछा जाता है लोग सभा को और किस नाम से जानते मैं आप सभी को यहां पर बता दूट तो लोग सभा को निमन सदन भी कहा राजसभा की बात करें इसे उच्छ सधन भी कहा जाता है ठीके राजसभा के सभी सदस्वा का निर्वाचन कैसे होता है तो अब परत्यक्ष रूप से होता है और राज्यों के विधान सभाव द्वारा यहाँ पर निर्वाचित किया जाता है अगर तो वहीं हम छोगसभा की सदस्ट की बात करें निरवाचन तो इन्में प्रत्यक्शुरूप में दोस्तो नि जनता के दवारा होता हैं तो ये दोनों पॉइंट याद रखना है क्योंकि आपके जाम में कहीं पूछ दिया गया कि लोकसभा का जो election होता है उसमें कौन भाग लेते हैं आम जंता भाग लेते हैं ठीक है और ये किस तरक का इनका election होता है तो परतेक्ष रूप से होता है लेकिन राजसभा में बिधान सभाओं दुवारा अपरतेक सुरूप से राजसभा का मेंबर का चुना होता है ठीक है तो यह पॉइंट आपको याद रखना है चलिए आगे बरते दोस्तों अगला क्वेशन देखते हैं अगला क्वेशन है कि सक्तियों का विभाजन एवं स्वतंत्र नयापाली का किसको दो महत्पोन विश्यष्टा है सक्तियों का विभाजन और सवत्र त्रया नयापाली का किसकी दो महत् дости hybrid यहां पर पूछा जाए और आप लोगों को का यह क्वेशन होगा दोस्तों आप लोगों के लिए तो दोस्तों अगर हम यहां बात करते हैं सक्तियों का विभाजन हों स्वतंतर नयापाली का किसकी दो महत्पुन विश्यस्ताइं होगी तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा सरकार का संहीय स्वरूप का जो है महत्पुन सबसे बड़ा उधारन भी है यहां दोस्तों क्या होती है इसकी दोहड़ी नागरिकता होती है एक आपकी स्टेट में आपकी नागरिकता होनी चाहिए और दूसरा जोगी State में होगी जिसे कि दोस्तों उनको चलाना है अपने अस्तर से state को ठीक है इंडिया में भी जस्ट यहीं है लेकिन जो अगर हम USA की से बात करें तो USA में क्या होता है दोस्तों कि अगर कोई स्टेट चाहे फेडरल से केंद्रिये से किंद्र से अलग होना तो वो अलग असानी से हो सकती है लेकिन इंडिया में यह चीज बिल्कुल नहीं है आप अलग नहीं हो सकते अलग भी रहोगे ना को इंडिया में सामिल कर लिए जागा इसका सबसे बड़ा एक्जामपल जम्मुकस में ठीक है दोस्तों जो कि हमारे देश के लिए काफी बढ़िया हुआ है तो दोस्तों यहां से आपको समझ में आ गया होगा सक्तियों का विभाजन और संतंत्र नया पालिका जो है किसकी महत्पुन विस्यस्ताय ह होती है तो आगे बढ़ते हैं कि यहां पर संग्य सरकार के सासन का गंभीर दोस्त क्या है यहां देखो दोस्तों संग्य सरकार का सबसेrite का नहीं की ठीक है तो इस पर कोई दबाव नहीं बना जा सकता लेकिन इंडिया में बिल्कुल ऐसा नहीं है कैसे अलग हो जाओगे रहना तो भया मेरे साथ ही है चाहे रोके रहो चाहे हसके रहो नहीं भी रहोगे ना तो जबरदस्ति बांद के रखेंगे ठीक है तो यह है दोस्तो संघ संघातमक सरकार में और और संघातमक सरकार में ठीक है चलिए आगे बढ़ते और अगला क्वेशन देखते हैं दोस्तों अगला क्वेशन यहाँ पर कि दोहरी नागरिक्ता निमलिखित में से किसकी विस्यस्ताय होती है तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया दोहरी नाग पढ़ेगा नागर्टिता तबaurus वहाँ पर की रह सकते हो ठीक है अगला कोशन है सासन की एकात्मक पदीति का लाब है देखो दोस्तों है चांत्मक पदीति का लाब होटा तो दोस्तों यहां पर अधिक अनुकुल सिलता ड्रिंड राज जनता द्वारा अधिक सहभागिता या सत्तावाद का कम सभावना तो इसका सही जवाब क्या होगा अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए ठीक है तो दोस्तों अगर य पतासन के एकात्मक पदीती का लाब जो है वो क्या है तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ड्रिंड राज यह दोस्तों एकात्मक पदीती है जो कह दिया सो कह दिया वह आपको मानना ही है जाया वह स्टेट हो चाया कोई और हो ठीक है एक कंट्री के अंदर अगर कोई दो कंट्री यहां सरकार चलती है एक है ब्रिटेन और दूसरा निव जिलेंड यह दो कंट्री जो कि एक कातमक पदीती पर चलते हैं जो सेंटर कहगा वही सबको मानना ही पड़ेगा ठीक है तो पर कि यहं दोस्तों कि बिषेश यहां जो है इसका लाब है चलिए आगे कोंगति देखते हैं स Azam ही एगला कुछेशन सविधान में समासिक composite भायति और लिप ढूल्णिंट में से किस परकार किया गया है तो दोस्तो जो समासिक खांवार्धिक सब्सक्त में बहत má घा सकता है, इसको तो इसका सही जवाब क्या होगा अर्द संहिये हैं ठीक है चले दोस्तों आगे बढ़ते और नेक्स्ट को देख लेते हैं देखो दोस्तों अगला क्वेश्चन है निम लिखित में से कौन भारती सविधान की एक विशेस्ता नहीं है अब देखो दोस्तों यहां पर विशेस् और नहीं होनी चाहिए दोस्तों अगर विशेस्थाही की बात करें तो सवेकरें संथ्य तर नययपाली का अधक्षिय सरकार यह संगहिय सरकार इसका सही जवाब क्या होगा आपको इसके पहले विश्यस्ता है पता होनी चाहिए तभी आप इसका सही जवाब दे पाओगे अगर दोस्तों हम भारती सरीधान की विश्यस्ता की बात करें तो संसदिय सरकार है बिल्कुल सही होगा सोतंतर नयापाली का है बिल्कुल सही होगा अधक्षिय सरकार नहीं संग्य सरकार बिल्कुल सही होगा संग्य के रूप में काम करता है ठीक है सेंटर में इसकी सरकार है तो वो भी सही हो गया ठीक है तो जो अधक्षिय सरकार है यह इसका गलत जवाब होगा इसकी विश्यस्त कभताइं वो कहां चलती तुम्हें सब्सक्राइब को नियुक्रा सफ्राइब को अगला क्regrass दोस्तों अगला क्वेशन को देख लेतें हैं अगला क्वेशन तो यहां पर एकातमक एवां संगहात्मक सरकार के वर्गी करन का अधार क्या है अब देखो कैसे आप कह सकते हो कि यह एकात्मक सरकार है और यह संगहात्मक सरकार है इसको वर्गी करन किस अधार पर किया जाता है ओप्सन भी यहां पर दिये गए हैं आप लोग जाए कमेंट सेक्षेन में बताइए इसका सभी जवाब क्या होगा ठीक है काफी इंपोर्टेंट सवाल होगा आप लोगों के लिए आज का काफी बीबीए सवाल है एकात्मक यूँ संगात्मक सरकार के वरगी कान का धार क्या ह दोस्तों अगर हम बात करें यहां पर एकात्मक और संगात्मक सरकार तो दोस्तों वह डिपेंट करता है केंद्र और राज राज्यों के बीच का संबंद केंद्र अगर फैसला लेता है पूरे देश के लिए तो वह एकात्मक हो गया ठीक है और राज उसके साथ में है तो व गेंद्र अकेले अगर काम कर रहा है पूले दिस में तो एकातमक है अगर केंद्र राजर दोनों मिलके काम कर रहा है जैसी कि usc में संघात्मक सरकार है राज जब अलग होना चाहिए वो USA से अलग हो सकता है अपने तरीके के सरकार वहां चला सकते हैं ठीक है लेकिन भारत में ऐसा नहीं होता है मैं भारत का एक्जामपल दे रहा हूं क्योंकि भारत जो है एक आत्मक और संघात्मक के बीच में आता है और संघात्मक आता है ठीक है चलिए अगे बरते हैं अगला क्वेशन है भारत के सविधान है देखो दोस्तों अभी मैं काफी टाइम से आप लोगों को यही सवाल करव ठीक है और ऐसा किसigor भी कहांथ एक वो की ह 2020 है जिनका नाम है केसी वेहर जो है दोस्तों केसी व की संघात्मक है तो आप के सिविश काबी नाम याद रख सकते प्रोफेसर केसी वेहरा उन्हें खुद कहाना यहाँ चलिए central ethics के कि नियम्म निखिट में से इसे कौन सा संसद्य सरकार की अतुल्निय विस्यष्ष्षता होती और विधायका का संलेयन नियायक सरवस्षता या संसत की संप्रभुता इसका सही ज вес जवाब क्या होगा आप लोग बताइये इसका कमेंट सेक्ष NC में इसका सही जवाब क्या होगा करें कि सेसदे सरकार का अतुल में बिसेंशता क्या होती है तो कारेपालिका प्रिधाका सनलेंश जो हता है इसका बिल्कुल सही जवाब होगा ठेक है है कोjacिट धोस्तों तो यह थे टॉब 15 खतरना कुएस्टिन लोकी आपके बिहार प्लिस इंप्पेक्टर एक्जाम के लिए काफ़ी इंपोर्टेंट है अगर दोस्तों आप लोगों को कुएस्टन में मजा आया हो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने वीडियो को लास तक देखी लिया है तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिए ताकि आप लोगों को ऐसी वीडियो में तब तक के लिए हम दिज़े जाजत वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद और कमेंट में बताइए आप लोगों को हमारी वीडियो कैसे लगती है इसे हमें उत्सा मिलते हैं और आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो बनाते रहें थेंक्यों